हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में सीखेंगे हम nyra style kurti बनाना, जिसके लिए हमने जो फैब्रिक लिया है वो हमारा इसमें लगभग तीन मीटर फैब्रिक लग जाएगा, क्योंकि हम इसमें फ्रिल भी बनाएंगे। तो ये हमने टॉप पार्ट के लिए कपड़ा इसमें से अलग कर लिया है, जो हमारा तीन मीटर कपड़ा है। तीन मीटर कपड़े में से कुर्ती बन के तैयार हो जाती है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे कि सबसे पहले टॉप पार्ट के लिए जो कपड़ा हमने अलग किया है इसको चार फोल्ड में बिछा लीजिए आप। ये लंबाई है, ये चौड़ाई है। अब जो बंद साइड है वहाँ से हम निशान लगाना स्टार्ट करेंगे। उससे पहले लंबाई लेंगे, तो हम इसको 16 इंच का तैयार करेंगे टॉप पार्ट को। तो हम एक इंच एक्स्ट्रा लेके 17 इंच पे निशान लगा लेंगे और जो नीचे से एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर देंगे। ऊपर से एक सीधी लाइन बनाएंगे। कपड़ा हमने 11 इंच लिया है टोटल, क्योंकि 36 ब्रेस्ट का हम बना रहे हैं। सात इंच पे शोल्डर ले लेंगे, सात इंच पे अपने आर्म होल ले लेंगे और अपनी ब्रेस्ट का चौथा हिस्सा ले लेंगे और उसमें दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेंगे, क्योंकि ये छत्तीस का है। आपका जो भी ब्रेस्ट साइज़ है उसमें आपको दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेके कटिंग करना है। क-, कमर का भी चौथा हिस्सा लेके और उसमें भी हमने दो इंच और ऐड कर लिया है। अब यहाँ से हम गोलाई दे देंगे। अब गले के लिए ड्राफ्टिंग करेंगे। यहाँ से गले की जो चौड़ाई होगी वो तीन इंच पे होगी और जो गले की लंबाई होगी, बैक गले की लंबाई हम सात इंच रखेंगे और फ्रंट को हम वी नेक बनाएंगे। तो यहाँ से ऐसे गोल शेप देके इसको हम ड्राफ्ट कर देंगे। हाफ इंच का शोल्डर डाउन करेंगे। अब इसको कट कर देंगे यहाँ से। अब जो जो ड्राफ्टिंग है उसी के ऊपर आप सीजर चलाते जाइए और कट कर लीजिए इसको। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। आप देखने के चक्कर में लाइक करना भूल जाते हो। अब हम एक पार्ट को अलग कर देंगे, फ्रंट पार्ट को, और बैक पार्ट के गले की कटिंग कर लेंगे हम। गला आप इसमें अपने हिसाब से जो भी आपको अच्छा लगे आप वो बना सकती हैं। तो मैंने जो इसमें गला बनाया है वो गोल गला बनाया, यानी राउंड नेक बनाया है मैंने। तो यहाँ तक हो गई ड्राफ्टिंग हमारी कंप्लीट। ये पीछे वाला पार्ट है, आगे वाले पार्ट को हम फिर से बिछाएंगे दो फोल्ड में करके, और यहाँ से हम गले की चौड़ाई सेम तीन इंच ही लेंगे। और जो आप इसकी लंबाई लेना चाहती हो वी नेक में आप ज़्यादा छोटी उसको आठ, सात से आठ इंच तक ही रखें, क्योंकि ज़्यादा छोटा हो जाता है फिर वी नेक। तो हमने ये वी शेप दे दी है। इसको हम पहले इस पे कटिंग कर रहे हैं, फिर अस्तर के ऊपर ड्राफ्ट करके हम तब सिलेंगे। इसमें हम किसी भी बुकरम या पेपर पेस्टिंग का यूज़ नहीं करेंगे। तो इस तरीके से हमने ये ड्राफ्टिंग कर ली है। अब ये हमारे पास बचा हुआ फैब्रिक है, तो इसमें से हम कुछ फ्रिल तो हम साइडों से निकालेंगे और कुछ फ्रिल हमारी लंबाई वाली साइड से निकल जाएगी। सबसे पहले हम लेंथ देखेंगे इसकी। तो यहाँ से इंच टेप को रखिए, टॉप पार्ट को रख लीजिए ऊपर। अब आपको जितना भी लॉन्ग चाहिए ये उस हिसाब से आप अपनी लंबाई का नाप ले लीजिए। जैसे कि हमको ये चवालीस इंच का चाहिए और उसमें हमने दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेके यहाँ से कट कर लेना है। जो कपड़ा हमारा नीचे से बचेगा उसकी हम फ्रिल बना लेंगे। तो ये हमने सीधा कपड़ा कट कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारे पास ये वाला कपड़ा है उसको कुछ नहीं करना है, आपको ऐसे रख के और बस बीच से कट कर दीजिए। तो ये हमारा कटिंग हो गया है। अभी हम इसकी इस तरीके से छोटी-छोटी प्लेट्स डालेंगे। ये देखिए यहाँ पे।
अब हम बाजू की कटिंग कर लेंगे। बाजू के लिए भी हमने पहले इसमें से कपड़ा, पहले हमने जो ये वाला कपड़ा लिया है, जो नीचे से कट किया है, इसमें से हम थोड़ा सा कपड़ा बाजू के लिए यूज़ कर लेंगे। लेकिन हमने दो पट्टी और निकाली हैं साइड से ही तो बाजू की जो लंबाई होगी वो बारह इंच की होगी, तेरह इंच पे निशान लगा लेंगे, साढ़े आठ इंच चौड़ाई लेके हम खुली वाली साइड से तीन इंच लेके और बाजू की शेप दे देंगे। तो टोटल तीन मीटर कपड़े से ही हमारा ये पूरा बन गया है। अब यहाँ से जितनी फिटिंग है उसमें डेढ़ इंच और ऐड करके हमने बाजू की कटिंग कर लेनी है। ये देखिए, अब यहाँ से हमने जो साइड से कपड़ा निकाला था उसकी फ्रिल बनाएँगे हम और कुछ कपड़ा हमारा इसमें से बच गया है। जो दो डबल पट्टी हैं वो काफ़ी बड़ी बड़ी पट्टी हैं तो वो भी हमारी बहुत लंबी लंबी होंगी तो उन्हीं, उनमें से भी हमारी काफ़ी अच्छी फ्रिल निकलेंगी। तो हमें थोड़ा सा कपड़ा चाहिएगा जो हमने साइड से कट कर लिया है। अब इसकी हम silaai करेंगे तो ये फ्रंट पार्ट में जुड़ेगा, ध्यान रखें। तो मैंने अस्तर भी सिर्फ़ अस्तर में टॉप पार्ट में लगाऊँगी, नीचे के घेरे में अस्तर नहीं लगाऊँगी। तो जैसी ड्राफ्टिंग मैंने अपने मेन फैब्रिक पे की थी, मैंने सेम अपने अस्तर के ऊपर कर ली और पिन लगा ली है। अब जो मैंने ड्राफ्टिंग की है उसी के ऊपर हम चलते हुए जाएँगे, silaai लगाते हुए बिल्कुल, और यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर देंगे। ये देखिए, अब इस कॉर्नर में हम छोटे छोटे कट लगा देंगे इस तरीके से, और अब इसको हम ऐसे पलट देंगे उल्टी साइड को, और अब इसके हम वी शेप में silaai लगा के चारों तरफ़ को सिलाइयाँ लगा देंगे। अब हमने चारों तरफ़ को सिलाइयाँ लगा दी हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको दो फोल्ड करके बिछाएँगे। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, साढ़े चार इंच चौड़ाई लेके और पाँच इंच लंबी हम प्लेट डालेंगे। ये प्लेट हम आधा आधा इंच की डालेंगे, इससे फिटिंग बहुत अच्छी आती है। तो इसको हम पाँच इंच तक पूरा डाल देंगे और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको आपको जो आपका निकला हुआ है अस्तर और मेन फैब्रिक जोड़ने के बाद उसको कट कर दीजिए। हमारा नहीं निकला है तो हमारा एकदम बराबर है। अब ये हमने पूरा कर लिया है। अब हम यहाँ पे लेस लगाएँगे तो हम दो इंच के डिस्टेंस से निशान लगाएँगे पूरे में, एक सीधी लाइन बना लेंगे यहाँ से और इसको नीचे तक हम खींच देंगे। सेम हमें दूसरी साइड को बनाना है और वहाँ पे हम डबल लेयर वाली लेस लगाएँगे। आपको मैं दिखा दूँगी। अगर आप इसे सिंपल रखना चाहती हैं तो सिंपल भी आप रख सकती हैं, लेकिन लेस से इसका जो हमारी रेडीमेड kurti होती है nyra style की, वही लुक आता है फ्रिल वगैरह लगा के। तो ये देखिए, हमने ये लेस ले ली है, जिसको हम, आप चाहें तो इसे गले पे भी लगा सकती हैं, लेकिन गले पे ये मुझे ज़्यादा चौड़ी लग रही थी तो मैंने गले से निकाल के साइड में ही लगाई है। गले पे मैं और दूसरी यूज़ करूँगी। बाकी मैंने इसको लगा लिया था मतलब आधे हिस्से तक लगा लिया था, लेकिन बाद में मुझे अच्छी नहीं लगी तो फिर मैंने इसको निकाल दिया। अब मैंने क्या किया कि बस सीधी सीधी लगा दी है, गले के ऊपर मैं लगाऊँगी लेकिन दूसरे तरह की, ये देखिए ये वाली लगाऊँगी, थोड़ी पतली है, उससे ना थोड़ा ज़्यादा हैवी सा लुक हो गया था इसलिए मैंने वो निकाल दी थी। अगर आपको ज़्यादा हैवी गला चाहिए तो आप लगा सकते हो, आपके पास ऑप्शन है। अभी हम इस लेस को इसके पास पास ही लगाएँगे। ये पतली लेस है, काफ़ी अच्छी है और एकदम इसकी जो मतलब काफ़ी फ्लेक्सिबल है, ये इधर उधर को घूमती है, इसमें कहीं पे कोई झोल वगैरह नहीं आता है। तो हमने गले के ऊपर लगा ली है।
अब हम कुर्ती का सेंटर निकालेंगे इस तरीके से मोड़ मोड़ के कुर्ती को और इसका सेंटर निकाल के चौक से निशान लगा लीजिए। अब आपने जो कपड़ा नीचे प्लेट डालने के लिए बॉटम के लिए लिया उसमें भी आप छोटा सा कट लगा लीजिए और सीधा करके रखिए टॉप पार्ट को और उस कपड़े को उल्टा करके रख लीजिए अपने टॉप पार्ट के ऊपर जो आपका जिस कपड़े की प्लेट डाल रहे हो। दो इंच तक खाली silaai लगाइए, फिर उसके बाद आप इसमें लगभग एक एक इंच की प्लेट डालते हुए जाइए। ध्यान रखें दो इंच इधर से छोड़ना है, दो इंच दूसरी साइड से छोड़ना है। वो हम इसलिए छोड़ रहे हैं क्योंकि हमारी जो फिटिंग की silaai लगेगी, अगर हम उस silaai को प्लेट के ऊपर लगाएँगे तो वहाँ से फिनिशिंग ख़राब होगी, क्योंकि वैसे भी ये ओपन स्लिट कुर्ती है तो साइडों से जो स्लिट हैं वो हमारे ओपन रहेंगे। तो इसीलिए आपको दो से ढाई ढाई इंच कपड़ा मैक्सिमम छोड़ना ही है। अगर आपके पास फैब्रिक कम है तो इस प्लेट्स को आप आधा आधा इंच की भी डाल सकते हो। हमने और भी कुर्तियाँ बनाई हैं इसी डिज़ाइन में, तो आप हमारी वो वाली कुर्तियाँ भी देख सकते हो। तो ये देखिए प्लेट्स का डायरेक्शन मैंने दूसरी साइड को किया है। अब सेम मैंने दूसरी इस, इस साइड से भी दो इंच छोड़ के, तो अब मेरी जो ये प्लेट्स हैं वो पूरी डल गई हैं। अब जैसे हमने ये तैयार किया है सेम हमें अपना बैक पार्ट तैयार करना है। अब हम इसका जो बॉटम है उसके लिए हमने ये फ्रिल वाला जो कपड़ा लिया था, हम क्या करेंगे कि इस फ्रिल को हम पाँच इंच का बना के तैयार करेंगे। इसकी लेंथ है साढ़े पाँच इंच, तो हमने नीचे से इसको मोड़ दिया है। अब हम गोटा पत्ती का इसमें यूज़ कर रहे हैं, तो हमें ये डबल लेयर में लगानी है। ये पतली वाली गोटा पट्टी है जिससे कि इसमें फ्लावर आए हुए हैं वाइट प्रिंट के, तो हम उसी का कॉम्बिनेशन बनाते हुए इस गोटा पट्टी को लगा रहे हैं। अगर आप इसमें फ्रिल नहीं लगाना चाहती हैं तो आप इसको सिंपल भी रख सकती हैं, आपके पास ऑप्शन है। अभी इसको थोड़ा सा खींच लीजिए। अभी देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे दूं, फ्रिल को हमें फिटिंग करने के बाद लगाना है। तो ये देखिए फ्रंट पार्ट हो गया, फ्रिल हमारी नीचे आएगी बॉटम पे। अब हम आपको बैक पार्ट भी दिखाते हैं। पहले दोनों का शोल्डर जोड़ना है, फिटिंग करनी है, चाक मोड़नी, उसके बाद फ्रिल लगेगी लास्ट में। तो बैक पार्ट को सिंपल ही हमने किया है तैयार। आप चाहें तो इस तरीके की रेडीमेड डोरी आती हैं, उसको आप साइड में ऐसे लटकन की तरह लगा सकती हैं, या फिर आप इसको सिंपल भी रख सकती हैं। अब दोनों को एक दूसरे के ऊपर रख लीजिए। अभी यहाँ से लेके और यहाँ तक हम फिटिंग करेंगे। फिटिंग के लिए निशान लगाएंगे हम। देखिए इंच टेप को यहाँ रखिए और हम इसकी फिटिंग चौदह इंच तक करेंगे दोनों साइड से, और उससे नीचे हमारी जो स्लिट है वो ओपन रहेंगी। तो इस तरीके से फिटिंग के लिए आप दोनों साइड को निशान लगा लीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद इसमें बाजू जुड़ जाएंगी हमारी। तो हम क्या करेंगे कि हमने शोल्डर जोड़ दिए हैं, अब हम बाजू जोड़ेंगे अपनी। तो बाजू को ध्यान रखें, जो हमने एफ का निशान बनाया था वो फ्रंट पार्ट की साइड आएगा, और यहाँ से बस ऐसे रख के आपको बाजू को लगा देना है सिंपली। ध्यान रखें आपका जो टॉप पार्ट वाला आर्म होल है वो सीधा होना चाहिए, बाजू के उसके ऊपर उल्टा रखिए और फिर ऐसे सिलाई लगाते हुए जाइए पूरे में। बाजू आपकी बिल्कुल भी छोटी बड़ी नहीं होगी अगर आप ध्यान से लगाएँगे। तो देखिए बाजू एकदम बराबर आई है। अभी हम क्या करेंगे कि इसमें हम दो एक लेस का यूज़ करेंगे तो हम इसमें तीन लेयर की लेस लगाएँगे। पहले हम ये वाली लगाएँगे जो हमने गले पे लगाई थी, फिर उसके बाद हम गोटा पट्टी वाली लगाएँगे, फिर उसके बाद यही लगाएँगे। तो इस तरीके से हम तीन लेस का इसमें यूज़ कर रहे हैं, मतलब तीन तीन लेयर बना रहे हैं। दूसरी साइड भी हमें सेम ऐसे ही बनाना है और फिर उसके बाद हमें इसमें फिटिंग दे देनी है। तो ये देखिए मैंने बाजू को जोड़ दिया है। अब यहाँ से फिटिंग स्टार्ट करनी है। जैसे मेरी फिटिंग साढ़े पाँच इंच पे होगी तो मैं साढ़े पाँच इंच रखते हुए नीचे तक जो चौदह इंच तक मैंने निशान लगाया था, आर्म होल से लेके चौदह इंच तक निशान लगाया था, वहाँ तक सिलाई लगा के अब इसको ऊपर की साइड घुमा देंगे हम। इसमें आप डबल सिलाई भी लगा सकते हो। अब दूसरी साइड से भी फिटिंग कर देंगे इसकी चौदह इंच तक ही। फिर उसके बाद हम इसके चाक मोड़ेंगे। बॉटम मोड़ने की ज़रूरत नहीं है आपको, क्योंकि बॉटम पे हम वो फ्रिल लगाने वाले हैं जो हमने बना के तैयार की है। तो यहाँ तक हमने इसको किया कंप्लीट। अब बस इसकी हम चाक मोड़ लेंगे जैसे हम सिंपल कुर्ती के मोड़ते हैं। तो क्या करना है आपको, इस तरीके से आप कुर्ती को उल्टा करके रख लीजिए और यहाँ से लगभग डेढ़ डेढ़ इंच कपड़ा आप मोड़ दीजिए। कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है ऊपर तक आए, जैसे हम सिंपल कुर्ती के मोड़ते हैं उसी तरीके से बस मोड़ते हुए चलना है। मैं आपको तरीका बहुत अच्छे तरीके से बता दूंगी कि कैसे ऊपर से फिनिशिंग देते हैं। पहले आप आर्म होल तक यहाँ तक आ जाइए, चाक तक। ये देखिए यहाँ से अब धागे को कट कर दीजिए। अब दूसरी साइड से स्टार्टिंग कीजिए, यानी एक ही स्लिट का पार्ट होना चाहिए ये। अब ये देखिए दूसरी साइड से स्टार्टिंग करेंगे। ध्यान रखें कपड़ा बराबर बराबर मोड़ना है। जैसे हमने इधर से भी डेढ़ इंच लिया है तो हमारा यहाँ से भी डेढ़ इंच ही होना चाहिए, उससे कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए आपका कपड़ा। अब हम ऊपर तक लेके आएंगे सिलाई को। ऊपर तक लाने के बाद अब यहाँ पे ये देखिए, यहाँ लाने के बाद हमने यहाँ से धागा कट किया था। अब इसको ऐसे घुमा के इसमें आप स्लिट की शेप दे दीजिए, जिससे इसका लुक बहुत अच्छा आता है, फिनिशिंग दिखाई देती है। अब दूसरी साइड से सेम ऐसे ही बना लेंगे जैसे इस साइड से बनाई है हमने। तो हमने दोनों साइड से अपनी स्लिट बना ली है। अब हम इसमें वो लगाएंगे जो हमने फ्रिल के लिए कपड़ा बनाया है। तो हम इसको उल्टा करके रख लेंगे इस तरीके से, ऐसे उल्टा करके रख लेंगे और इसमें हम छोटी छोटी सी प्लेट्स डालेंगे। तो ध्यान रखें आपकी जो साइड वाली सिलाई है वो भी मोड़ आपको पहले ही मोड़ लेनी है, जैसे मैंने मोड़ ली है पहले ही वो, क्योंकि बाद में नहीं मोड़ना है। पूरा कुर्ती को तैयार करके तब आपको फ्रिल लगानी है। अब मैं इसमें लगभग आधा आधा इंच की प्लेट डालूंगी, क्योंकि हमारे पास जो पट्टी है वो ज़्यादा लंबी नहीं है, तो इसीलिए हम छोटी छोटी सी प्लेट डालेंगे। तो इसमें हमने जोड़ भी लगा लिया था, जो हमने साइड से थोड़ा सा कपड़ा निकाला था। तो दोनों आगे और पीछे दोनों साइड पट्टी निकालने के बाद कुर्ती का लुक कुछ इस तरीके से आया है। हमें उम्मीद है कि आपको अच्छा लगेगा। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करके जाइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसी।